हलो दोस्तों जैसा कि हमने आपको दिखाया था कि पीछे जो हमारे रेलिंग बनी हुई है ये वाली इसका हमने नीचे जोड़ के दिखाया था रेलिंग किस तरह से जोड़े तो आसान और मजबूत जोड़ सकते हैं तो आज हम दिखाते हैं आपको रेलिंग जब लग जाती ह और सही और सटीकृ बनेगा तो आए दिखाते हैं हम आपको कि किस तरीके से रिंटे डालना चाहिए और उसपर र सी डालनी चाहिए हूं तो हमारे चैनल पर अगर नए हूं आप तो हमारा चैनल सस्क्राइब कर लें और अब दिखाते हैं किस तरह से रदे लगाएं और किस तरह से RCC डारें किस तरह से काम करें जो एक अच्छा मिस्तिरी बन सकें तो आईए सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि रदे जो लगाये थे हमने कल उनको दिखाते हैं और फिर उन पर RCC कैसे डालते हैं वो हम आपको दिखाएंगे तो देखिए ये रदे जो लगे हुए हैं इन पर तीन रदे देखिए लगे हैं और चौते रदे के लिए आप RCC डालेंगे जिस तरीके से सरिया हमने रखी है इस तरीके से आप दो सरिया रखके और नीचे से उठा के इनको थोड़ा सा नीचे से उठा लेंगे तब RCC भरना शुरू करेंगे जिस तरीके से हम आपको दिखा रहे हैं इस तरीके से छज्जा अगर हो यहाँ पे तो आप छज्जे को मोड़ सकते हैं इदर से क्योंकि ज़दे में सरीया मोड़ के डालेंगे तो ज़्यादा मजबूत रहेगी इस तरीके से आप सरीया दो रख लेंगे तब आप RCC बरना सुरू करें इस तरीके से आप दो सरीया रखे और की जैसे दूरी बनी रहे इसलिए आप सрьया नीचे से उठा लें थोड़ हाई औ दीकि नीचे से अगर फरस औरस या इस पर टाइल लगेगा तो आप नीचे से तैल जो है उससे बौड़न लग जाए और इधर इत्ता बढ़ा के डाला है इसलिए क्योंकि छज्जा पर जब लोड आएगा या छज्जा जणेगा तो आपका लिंटर इधर रूपर अभी चुनाई लगनी है इसके उपर अभी चुनाई लगेगी उपर तक तीन फूट तक तब आपका छज्जा जिसे ज़मेगा तो रूप लेगा है इसलिए लिंटर इधर बढ़ा के डाला गया है यह जो बीम पढ़ा है इसलिए दो सरीया रखके डाला गया है क्योंकि अब इसके उपर रेलिंग लेगेगी और इस तरीके से आप पूरा बीम डाल लेंगे यहां से वहां तक और आप इस तरीके से बना करें तो अच्छे मिस्तरी साबित होंगे जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक दबाएं जिससे हमारा अगला वीडियो आपको जल्दी देखने को मिले और हमारे चैनल पे जो वीडियो हैं उनको पूरा देखें तभी आप समझ पाए वीडियो देखें लिससे आप एक अच्छे मिस्तरी बन सकें धन्यवाद